Hello friends, welcome back to my channel. ना ही गुड़ ना ही शक्कर, फिर भी आंवले का murabba बनाएँगे एकदम रसगुल्ले की तरह। तो आइए रेसिपी को शुरू करते हैं और बनाते हैं बढ़िया सा आंवले का murabba. मैंने यहाँ पर एक किलोग्राम आंवला लिया है। आंवला बड़े साइज़ का है, आप देख सकते हैं, और कच्चा बिल्कुल भी नहीं है। ये आंवला ऐसा लग रहा है कि थोड़ा-थोड़ा पका हुआ है। ये देखिए, इसका कलर देखिए कितना बढ़िया देखने में लगा है। इसी तरह का आंवला लेना है हमको इस murabba को बनाने के लिए। आंवले को पानी से मैंने दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है और इस तरह से कपड़े में डाल करके सूती कपड़े में इसको अच्छे से इसका पानी पोंछ लेंगे। मैंने यहाँ पर एक Kg amla लिया था, तो सारा आंवला को नहीं बनाना है, थोड़ा सा आंवला मैं इसको अलग कर देती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हो जाएगा, थोड़ा ही मेरे को बनाना है। एक फोक लेंगे और फोक को आंवले के इस लाइन पर होल कर देंगे। यदि आंवले को आप इस तरह से छेद करना शुरू करेंगे तो क्या होगा कि ये जो फाँक है एकदम सीधा सीधा निकलेगा। ये देखिए, इस तरह से पहले इसके लाइन पर हम फोक की हेल्प से होल बना देंगे और इसके बाद हम चारों तरफ इस तरह से इसको छेद देंगे। छेदते समय हाथों का भी ध्यान रखें क्योंकि हाथ में फोक लग सकता है। आंवला टाइट होता है और टाइट हाथ से ही इसको छेद करना पड़ेगा। तो ये लीजिए, मैंने इस तरह से सारे आंवले में फोक के हेल्प से छेद करके रख दिया है। ये देखिए, इस तरह से इसको तैयार करना है। सारे आंवले को इसी तरह से कर लेंगे। आंवला मैंने एक किलो लिया था, लेकिन एक किलो आंवला मैंने यहाँ पर नहीं तैयार किया है। मैंने सिर्फ 400 ग्राम आंवला ही तैयार किया है क्योंकि हमको इतना ही का बनाना है। और इस तरह से देखिए, दबा दबा के इसका सारा जूस निकाल लेंगे। ये थोड़ा सा कसैला होता है, अगर ये जूस रह गया आंवले में तो जो मुरब्बे का टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। सारे आंवले को मैंने तैयार कर लिया। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर Phitkiri भी लिया है और चूना भी लिया है, लेकिन चूना से हमको नहीं बनाना है, इसको हम Phitkiri से बनाएंगे। तो चलिए Phitkiri को तोड़ करके और इसका एक छोटा सा टुकड़ा निकाल लेते हैं। ये देखिए, छोटा सा टुकड़ा मैंने ले लिया है इसका। यहाँ पर मैंने करीबन दो लीटर पानी रखा था गर्म होने के लिए। पानी में अच्छे से बॉयल आ गया है और उबलते पानी में इस Phitkiri के टुकड़े को हम डाल देंगे और एकदम से कलर इसका आ गया। Phitkiri को डालते समय इस बात का ध्यान रखें कि पानी इसमें ज़्यादा होना चाहिए और Phitkiri का जो टुकड़ा है वो भी छोटा होना चाहिए। ये देखिए, मैंने दो लीटर पानी में बिल्कुल थोड़ा सा Phitkiri डाला है, इतना ही Phitkiri की ज़रूरत है हमें। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और जो आंवला मैंने तैयार करके रखा था उसको इसमें डाल देंगे।
डालने के बाद एक बार इसको इस तरह से चला देंगे और चला करके इसको ढक करके दो घंटे के लिए इसी में छोड़ देंगे। ये लीजिए, दो घंटे हो गया है और पानी एकदम ठंडा हो गया है। अब देखिए आंवले का कलर एकदम आंवला सॉफ्ट भी हो गया है और आंवले का कलर भी चेंज हो गया है। आंवला को निकाल लेते हैं प्लेट में। आंवले को प्लेट में निकालने के बाद एक बार इसको गर्म पानी से धो लेंगे, क्योंकि जो Phitkiri का पानी है वो थोड़ा सा कसैला हो जाता है, तो गर्म पानी से इसको मैंने एक बार धो लिया है। ये देखिए, आंवला को हाथ में दबा दबा कर इस तरह से सारा इसका पानी निकाल देंगे। अब एक कॉटन का कपड़ा लेंगे और उसमें इस तरह से दबा दबा कर सारा पानी इसका सोख कर देंगे। ये लीजिए, अच्छे से आंवला का पानी निकल गया है। इसी तरह से सारे आंवले का पानी निकाल करके और आंवला को इस तरह से दबा दबा कर कॉटन के कपड़े में तैयार कर लेंगे। ये देखिए, एक और करके मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह से दबाएंगे तो जो भी इसका एक्स्ट्रा पानी है निकल जाएगा और इस तरह से इसको कॉटन में लगा के तैयार। इतना सारा जूस निकला हुआ है इसमें। आंवला को इस तरह से तैयार करने के बाद आधा घंटा के लिए धूप में सुखा देंगे। अगर आपके बालकोनी में, आंगन में या घर में कहीं भी धूप आ रहा है तो इसको अच्छे से आधा घंटा के लिए धूप में सुखा दीजिए। ऐसा करने से आपका आंवले का murabba जो है वो एक साल तक रुक जाएगा और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। 400 ग्राम मैंने amla लिया था, तो इसमें डालने के लिए मैंने लिया है 400 ग्राम Mishri. ये देखिए, इसको ना गुड़ से बना रहे हैं ना चीनी से बना रहे हैं, इसको बना रहे हैं हम Mishri से। तब तक आंवला का जो कलर है वो भी चेंज हो गया है और आंवला भी धूप में आधा घंटा अच्छी तरह से सूख गया है। अब आंवले को शिफ्ट कर देंगे एक पैन में। मैं इसी पैन में इस आंवले का murabba बनाने वाली हूँ, तो इसी पैन में मैं आंवले को डाल रही हूँ। ये देखिए, सारा आंवला मैंने डाल दिया और जो Mishri था उसको मैंने तोड़ करके इस तरह से पाउडर बना लिया था। मिक्सिंग जार में डाल के उसका पाउडर बना लिया था। अब सारा पाउडर को इसमें डाल देंगे। इसको ढक करके दो घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। और ये लीजिए, दो घंटा हो गया है और Mishri का पानी एकदम से घुल गया है इसमें। ये देखिए, अब सारे आंवले को और Mishri को एक बार इस तरह से ऊपर नीचे करके चला देंगे। अब इसको गैस के ऊपर रख देते हैं और पकाना शुरू करते हैं। आप जब भी इस रेसिपी को बना रहे हैं तो Mishri को छोटा-छोटा टुकड़ा करके मिक्सिंग जार में उसको पीस करके और एक बार छान लीजिए। छानने के बाद जो पाउडर निकलता है उस पाउडर को ही आप इसमें डालिए। और ये लीजिए, आंवला उबलने लगा है।
यदि आपको लगता है कि आपका आंवला धूप में ज़्यादा सूख गया है और उसमें पानी थोड़ा रह गया है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं, क्योंकि आंवले को इसमें पकाना भी बहुत ज़रूरी है जब तक आंवला अच्छी तरह से पक नहीं जाता है। ये लीजिए, थोड़ा देर हो गया है, करीबन 10 मिनट हो गया है और आंवला पक के तैयार हो गया है। इसी समय डाल देंगे हम थोड़ा सा इलायची। यहाँ पर मैंने दो इलायची को कूट करके इस तरह से डाला है। ये ज़रूरी नहीं है, आप टेस्ट के लिए डाल सकते हैं। मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। और ये लीजिए, आंवला को एक बार देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं। चक्कू से इस तरह से लगा के देख रहे हैं तो सारा आंवला अच्छी तरह से पक गया है। अब गैस के फ्लेम को एकदम से लो कर देंगे और लो फ्लेम पर थोड़ी देर इसको और पकने देंगे। अभी सर्दी का सीज़न है तो थोड़ा सा इसमें Kesar के धागे डालेंगे। इस तरह से Kesar के धागे डाल देने से थोड़ा सा इसका कलर जो है वो चेंज हो जाएगा और आंवला का murabba देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए, इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, ये लीजिए। और आंवले को अब इससे ज़्यादा और पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और आंवले को इसी तरह से ढक करके रात भर के लिए इसी में छोड़ देंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से आप आंवले का murabba बना करके एक साल के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। ये murabba बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और सर्दी के सीज़न में तो आंवले को खाना ही चाहिए। ये देखिए, रात भर हो गया है और आंवला जो है देखने में कितना अच्छा लग रहा है। इसका कलर भी अच्छे से चेंज हो गया है। ये देखिए, एकदम से पक गया है। इसको बनाकर दो या चार दिन रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको बनाने के बाद आप तुरंत खा सकते हैं क्योंकि ये अच्छे से पक गया है। ये लीजिए, सारे murabba को मैंने एक बाउल में शिफ्ट कर दिया है और ये देखने में देखिए कितना अच्छा लग रहा है। एक murabba मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, अच्छे से पक गया है और अंदर तक इसका जूस चला गया है। इसको आप अभी बना करके तुरंत खा सकते हैं। तो कैसा लगा फ्रेंड्स ये वीडियो कमेंट सेक्शन में लिख करके ज़रूर बताइएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए बेल बटन को भी ज़रूर दबा दीजिए। अभी तक मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो एक बार फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।